Manipur घटना के दौरान महिलाओं को पुलिस से हुआ झड़प, दरिंदगी केस में एक और गिरफ्तार। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं हरिराम बात करेंगे कि मणिपुर के घटना वाली जो निर्वस्त्र कर कर महिला को सड़क पर दौड़ाया, इस मामले को लेकर एक महिला जो प्रदर्शन कर रहे थे वहां पुलिस से हो गई बहुत बड़ी झड़प। हम आपको बता दें कि महिला टायर जो है जलाने की कोशिश किया पुलिस के सामने। जिस तरीके से इस केस को लेकर जगह-जगह प्रदर्शन हो रहे हैं, वहीं पे पुलिस के साथ एक महिला को बहुत बड़ा झड़प हो गया। इस केस में शनिवार को हम आपको बता दें कि सड़क पर महिला को जिस तरीके से निर्वस्त्र कर कर दौड़ाया गया, इसके विरोध में महिला जो है सड़क पर उतरे और उनके विरोध में टायर जलाने की कोशिश की पुलिस के सामने। जिस तरीके से पुलिस को और महिला के साथ झड़प हो गया, इस मामले में बताया जा रहा है कि अब तक की पांच गिरफ्तारी हो गई है और इस घटना के पांच आरोपी गिरफ्तार हो गए हैं। जिस तरीके से ये मीडिया में वायरल होने के बाद 19 तारीख का यह सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, इसके कारण हर एक व्यक्ति मणिपुर के जिस दरिंदगी को भुला नहीं पा रहा, वह दरिंदगी मणिपुर से निकला और पूरे देश में छा गया। पूरे देश में इसी की बात हो रही है, हर जगह सोशल मीडिया पर यही बात हो रही है। बात को लेकर मैं बता, जो कार्रवाई है वहाँ की मंत्री और मुख्यमंत्री जो है उनको कहना है कि इसको देश में जिस तरीके के हर जगह प्रदर्शन होने के कारण, वहीं दूसरी जगह हम आपको बता दें कि इन घटना को लेकर हर जगह प्रदर्शन हो रहा है। बताया जा रहा है कि ये प्रदर्शन इतना शर्मसार है कि देश के प्रधानमंत्री Modi से लेकर जो है सुप्रीम कोर्ट तक यह बात शर्मनाक कहा गया। शर्मनाक होते होते यह बात इतनी वायरल हुई वीडियो इनका कि दो महीने के बाद वहाँ के मुख्यमंत्री को पता चला। अगर नहीं पता चलता तो वो भी बात नहीं चलती। सोशल मीडिया पे वायरल होने के बाद जो है वहाँ के मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि हम इस पर सख्त से सख्त कार्रवाई करेंगे, मगर अगर सोशल मीडिया पे ये वीडियो नहीं वायरल होता तो क्या जो वहाँ की मंत्री है वो ये बात कहते? दो महीना से चुप्पी साधे वहाँ की मुख्यमंत्री कह रहे हैं कि अब जब सोशल मीडिया पे वीडियो वायरल हो गया तब कि हम इस बात को सही से और पूरे जांच पड़ताल करने के बाद इसको हम जो दोषी पाया जाएगा उन्हें सजा देंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।